हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार। Vikas Bansal Academy के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन। आज है 12 मई 2020 और आज के इस वीडियो में 12 मई के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनेंगे उन पे चर्चा करेंगे और इस वीडियो के अंत में आप सभी स्टूडेंट्स के लिए कुछ क्वेश्चंस रखे गए हैं, उनके जवाब आपने कमेंट बॉक्स में देने हैं। चलिए एक पहले क्वेश्चन पे आते हैं। इंडिया ने इंडियन ओशियन यानी हिंद महासागर में कौन सा ऑपरेशन या कौन सा मिशन चलाया है ताकि जो आइलैंड कंट्रीज़ है उनको असिस्ट किया जा सके। स्टूडेंट्स, एक मिशन चलाया गया सागर के नाम से और इस मिशन में पांच जो आइलैंड कंट्रीज़ है उनको असिस्ट किया जाएगा और उनको जो मेडिकल असिस्टेंस है, मेडिकल सहायता है, उसके अलावा जो फूड असिस्टेंस है यानी फूड जो सामग्री है वो पहुंचाई जाएगी। अब सबसे पहले देखते हैं कि जो सागर मिशन चलाया गया है इस सागर का मतलब क्या है। सागर का मतलब है security and growth for all in the region. जो सिक्योरिटी, सागर का जो मतलब है security and growth for all in the region. और इसके लिए आईएनएस केसरी जो है उसको भेजा गया, जो इंडियन नेवी नवल जो शिप है या इंडियन नेवी की जो शिप है केसरी, इसको डिप्लॉय किया गया इस मिशन के लिए। और जो पांच देश चुने गए हैं उनमें मालदीव्स, मॉरिशियस, सेशेल्स, मेडागास्कर और कोमोरोस, ये पांचों देश इंडियन ओशियन में हैं, हिंद महासागर में हैं। और इन पांच देशों को इस मिशन के अंडर मेडिकल असिस्टेंस और जो फूड आइटम्स है वो प्रोवाइड की जाएगी। ठीक है, अब देखो मालदीव्स अगर मैं बात करूं, एशिया का सबसे छोटा देश है। अगर मैं बात करूं एशिया का सबसे छोटा देश, आपने बताना है मालदीव्स है। अब एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है कि इस ऑपरेशन को किसके द्वारा प्रोग्रेस किया गया, किसके द्वारा जो है इसको कंप्लीट किया जाएगा, तो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस और एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री, इनके द्वारा इस मिशन को जो है चलाया गया है। और डिफेंस मिनिस्टर इंडिया के राजनाथ सिंह है और इंडिया के विदेश मंत्री या एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर है, नाम है एस जयशंकर। अब देखो एक क्वेश्चन एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है, इंडियन ओशियन में सबसे बड़ा आइलैंड नेशन कौन सा है? अगर इंडियन ओशियन में सबसे बड़ा आइलैंड नेशन पूछे, आपने बताना है मेडागास्कर, जो वर्ल्ड में इसका रैंक है फोर्थ। अगर वर्ल्ड में आइलैंड के हिसाब से देखें ना, आइलैंड कंट्री के हिसाब से, तो वर्ल्ड में इसका फोर्थ रैंक है और सबसे बड़ा ग्रीनलैंड है। और अगर बात करें इंडियन ओशियन में तो ये सबसे बड़ा आइलैंड नेशन है। और Maldives Indian nation, Indian ocean में सबसे छोटा आइलैंड नेशन है। मालदीव जो है सबसे छोटा आइलैंड नेशन है। तो क्वेश्चन बड़े बनेंगे। तो क्वेश्चन आए कि जो पांच आइलैंड नेशन है उनको सहायता प्रदान करने के लिए भारत ने कौन सा मिशन चलाया, तो आपने बताना है मिशन सागर। और कौन सी नवल शिप गई है, तो आपने बताना है केसरी। पांच देश पूछे तो मालदीव, मॉरिशियस, सेशेल्स, मेडागास्कर और कोमोरोस। आप सभी स्टूडेंट्स ने इन पांचों देशों की कैपिटल और करेंसी आपने कमेंट बॉक्स में लिखना है। जो मालदीव है, मॉरिशियस है, सेशेल्स है, मेडागास्कर है और कोमोरोस है, जितना जल्दी हो सके आपने कमेंट बॉक्स में इनके जवाब देने हैं। अब बात करते हैं कि इंडियन ओशन में सबसे बड़ा आइलैंड नेशन तो मेडागास्कर है और सबसे छोटा आपने बताना है जो है मालदीव्स है। तो वर्ल्ड का सबसे बड़ा जो आइलैंड नेशन कौन सा है तो आपने बताना है ग्रीनलैंड। क्वेश्चन आया आपको कि वर्ल्ड का सबसे बड़ा आइलैंड नेशन आपने बताना है ग्रीनलैंड है। और कालालित जो नुनात है इसकी यहाँ पे इस जो लैंग्वेज के पीपल रहते हैं इसलिए इसका नाम कालालित नुनात भी बोला जाता है ग्रीनलैंड को। चलिए क्वेश्चन नंबर दो पे आते हैं students. Name the president of International Hockey Federation. देखिए स्टूडेंट्स, इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन का जो प्रेसिडेंट थे उनका कार्यकाल 2021 तक बढ़ाया गया, इसलिए काफ़ी चर्चा में इंडियन है और नाम है नरेंद्र बत्रा, ठीक है ना। नाम पूछे आपने नाम बताना है नरेंद्र बत्रा। और नरेंद्र बत्रा को इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन का प्रेसिडेंट ये बना रहना है 2021 तक। और इसकी स्थापना जो है फेडरेशन ऑफ इंटरनेशनल हॉकी या इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन 7 जनवरी 1924 को इसकी स्थापना हुई। और इसका हेड क्वार्टर जो है ये लुसाने में है, लुसाने स्विट्जरलैंड में है। और इसके जो सीईओ है उनका नाम है थीरी व्हील। अगर इसके सीईओ का नाम पूछे आपने बताना है थीरी व्हील। और अगर आपको क्वेश्चन आए कि इंडियन हॉकी टीम के कैप्टन का नाम, तो आपने मनप्रीत सिंह पवार बताना है। और वीमेन हॉकी टीम के जो कैप्टन है नाम है रानी रामपाल। तो क्वेश्चन आए इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन के प्रेसिडेंट आपने बताना है नरेंद्र बत्रा। क्वेश्चन नंबर तीन पे आते हैं, when celebrate national technology day. बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम्स के लिए। नेशनल टेक्नोलॉजी डे मनाया जाता है ग्यारह मई को। ये 11 मई को क्यों मनाया जाता है स्टूडेंट्स? देखो भारत के अंदर सबसे पहले अगर मैं बात करूं, परमाणु परीक्षण हुआ था पोखरण में 1974 के अंदर, और ये हुआ था 18 मई। और इसका जो कोड नेम था स्माइलिंग बुद्धा, ठीक है ना। सबसे पहली बार अगर इंडिया में न्यूक्लियर टेस्ट पूछे तो आपने बताना है 18 मई 1974 को हुआ। इसको पोखरण फर्स्ट भी कहा जाता है और इसको स्माइलिंग बुद्धा के नाम से भी इसको, क्योंकि इसका जो कोड नेम था स्माइलिंग बुद्धा था। और सेकंड बार जो परमाणु पोखरण टू जो हुआ, ठीक है ना, यहाँ पे शक्ति इसका नाम था और ये हुआ 11 मई 1998। और इसके बाद में भारत को परमाणु जो अगर संपन्न राष्ट्र का एक डेजिग्नेशन दे दिया गया, तो उसके कारण उस समय भारत के प्रधानमंत्री थे अटल बिहारी वाजपेयी, और इनके नेतृत्व में 1999 से एक डे सेलिब्रेट किया जाने लगा, नेशनल टेक्नोलॉजी डे। तो आपको क्वेश्चन पूछे किस इवेंट की याद में, आपने बताना है 11 मई 1998 को राजस्थान के पोखरण में शक्ति न्यूक्लियर जो मिसाइल थी उसका जो सफलतापूर्ण जो टेस्ट किया गया था इंडियन आर्मी के पोखरण टेस्ट रेंज में, जो कि राजस्थान में है, इस करके 11 मई को मनाया जाता है नेशनल टेक्नोलॉजी डे। और भारत में मिसाइल की टेक्निक का जो विकास करने का श्रेय जाता है doctor A P J Abdul Kalam को, इसलिए उनको मिसाइल मैन ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। क्वेश्चन आए ना आपको कि मिसाइल मैन ऑफ इंडिया किसको कहा जाता है? Doctor A P J Abdul Kalam को कहा जाता है। आपने कमेंट बॉक्स में इनकी ऑटोबायोग्राफी बतानी है।
और missile women of India Tessy Thomas, ठीक है, टेसी थॉमस डीआरडीओ के अंडर साइंटिस्ट थी और इन्होंने जो अग्नि फाइव जो मिसाइल बनी जिसकी मारक क्षमता या जो बहुत ज़्यादा है, 5000 किलोमीटर से भी ज़्यादा है, और इसका जो ये पहली जो वीमेन थी जिसने मिसाइल प्रोजेक्ट को हेड किया था, इसलिए इनको मिसाइल वीमेन ऑफ इंडिया या अग्निपुत्री कहा जाता है इनको, और ये केरला से हैं। अगर क्वेश्चन आए father of Indian nuclear programme, आपने बताना है होमी जे भाभा। क्वेश्चन आए आपको कि father of Indian nuclear programme, आपने बताना है होमी जे भाभा। देखो नेशनल टेक्नोलॉजी डे को लेकर क्वेश्चन बड़े बन जाते हैं। देखिए नेशनल टेक्नोलॉजी डे मनाया जाता है ग्यारह मई। क्यों मनाया जाता है ग्यारह मई नाइनटीन नाइन्टी एट को? परमाणु जो पोखरण में परीक्षण हुआ था परमाणु का, और इसका नाम था शक्ति। और सबसे पहले बार पूछे अठारह मई 1974, नाम था smiling Buddha. Missile man of India doctor A P J Abdul Kalam और missile women of India Tessy Thomas. कौन सी मिसाइल का जो प्रोजेक्ट था इन्होंने हेड किया था? अग्नि फाइव। किसके अंडर? डीआरडीओ के under. Father of Indian nuclear programme Homi J Bhabha. ये वो इंसान थे जिन्होंने न्यूक्लियर जो प्रोग्राम था इंडिया में उसकी शुरुआत करी थी। <clears throat> इसके अलावा क्वेश्चन और आ सकता है, होमी जे भाभा के नाम से एक एटॉमिक रिसर्च सेंटर बना हुआ है मुंबई के अंदर, the Bhabha atomic research centre. आपको थुम्बे आ सकता है, मुंबई आ सकता है, दोनों में एक आंसर लगेगा। Bhabha atomic research centre, B A R C भी कहा जाता है इसको। और इंडिया और एशिया का पहला न्यूक्लियर रिएक्टर जहां पर न्यूक्लियर से एनर्जी जनरेट की गई, उसका नाम था अप्सरा। क्वेश्चन बहुत बार आता है इंडिया का, और ये इंडिया का ही नहीं था, सिर्फ एशिया में भी पहली बार ही ये लगा था। और इस न्यूक्लियर रिएक्टर का नाम था अप्सरा, और इसको डिज़ाइन किया गया भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के द्वारा, और इसको बनाया गया यूनाइटेड किंगडम की सहायता से 1956 के अंदर। तो क्वेश्चन आए इंडिया का पहला न्यूक्लियर रिएक्टर, आपने बताना है अप्सरा, और न्यूक्लियर रिएक्टर में न्यूक्लियर से एनर्जी जनरेट की जाती है, और इंडिया का पहला न्यूक्लियर रिएक्टर था अप्सरा। तो उम्मीद है ये क्वेश्चन आप सभी को समझ आया होगा। क्वेश्चन नंबर चार पे आते हैं, when celebrate international nurses day. Students, international nurses day मनाया जाता है बारह मई, और ये मनाया जाता है birth anniversary of Florence Nightingale. Nightingale वो इंसान थी, वो महिला थी जिन्होंने नर्स के जो व्यवसाय को, नर्स के जो एक अगर कह सकते हैं कि इसकी ट्रेनिंग को एक प्रोफेशनल रूप दिया था और मानवता भलाई के लिए इसको आगे लेके आए थे। क्रीमिया रशिया के अंदर एक युद्ध हुआ था 1854 के अंदर, अठारह सौ चौरानवे के अंदर। उस युद्ध में फ्रांस और टर्की और ये ब्रिटेन एक साइड थे और इनका युद्ध था रशिया के साथ। उस दौरान क्रीमिया के अंदर जो सैनिक गए, ठंड के कारण और बहुत के उनकी बहुत बुरी हालत हो गई, और इलाज के लिए फिर इनको वहाँ पर मेन हेड जो नर्स अपॉइंट किया गया। जैसे ही वो क्रीमिया पहुंची तो इन्होंने क्या देखा कि अस्पताल की हालत बहुत ख़राब थी, उसमें टॉयलेट्स वगैरह सारे बंद हो चुके थे, गंदगी बहुत ज़्यादा थी, और वहाँ पर इत गंदगी के कारण इतनी ज़्यादा बदबू आ रही थी कि वहाँ पर खड़ा होना मुश्किल था। तो ऐसे हालात में उन्होंने उस हॉस्पिटल की जो डोर थी संभाली और उसके बाद में इन्होंने उन मरीजों का, उन जो सोल्जर्स का इलाज किया, जिसके कारण मृत्यु दर बहुत कम हुई। और इवन की रात दिन उन्होंने वहाँ पे काम किया। सोल्जर्स के जो लिख नहीं पाते थे तो उनके बिहाफ पे उनके पत्र लिखते थे, उनके घर के लिए पत्र पहुंचाते और सारे काम ये देखते। तो जैसे ये रात को अपनी ड्यूटी के दौरान जाते उनसे मिलने, तो हाथ में लैंप लेके जाते थे, इसलिए इनको कहा जाता है लेडी विद लैंप। क्वेश्चन आया आपको कि लेडी विद लैंप किसको कहा जाता है, तो फ्लोरेंस नाइटिंगेल। क्यों? क्योंकि क्रीमिया के युद्ध के दौरान जो हुआ रशिया के अंदर, इन्होंने एक अपनी बहुत अच्छी भूमिका निभाई थी। तो फ्लोरेंस नाइटिंगेल की बर्थ एनिवर्सरी जो है वो बारह मई को होती है, क्योंकि जन्म हुआ था बारह मई अठारह सौ बीस को और डेथ हुई थी तेरह अगस्त नाइनटीन टेन को, उन्नीस सौ दस को। दो हज़ार बीस का थीम पूछे तो बताना है nursing the world to health. आपको दो हज़ार बीस का थीम पूछा जा सकता है, nursing the world to health इसका थीम है। और इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ नर्सिस के द्वारा ये डे सेलिब्रेट किया जाता है हर साल। और ये जो इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ नर्सिस है इसका हेडक्वार्टर है जिनेवा के अंदर और स्थापना हुई थी एटीन नाइनटी नाइनटी नाइन, यानी अठारह सौ निन्यानवे में इसका जो स्थापना हुआ था। और ये फर्स्ट इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन था हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स के लिए। जो हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स है उनके लिए पहला इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन था, नाम था इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ नर्सेज, और इसकी स्थापना अठारह सौ निन्यानवे में हुई। अब एक क्वेश्चन और आ सकता है, डब्ल्यू एच ओ ने दो हज़ार बीस को क्या डिक्लेयर किया, तो आपने बताना है international year of nurses and midwives, ठीक है, international year of nurses and midwife इसका जो ईयर डिक्लेयर किया डब्ल्यू एच ओ ने दो हज़ार बीस को। और दो हज़ार बीस में कोविड पैंडेमिक के दौरान ये मानवता के लिए सेवा कर रहे हैं लगातार अपनी जान की परवाह किए बिना। फ्लोरेंस नाइटिंगेल को कहा जाता है लेडी विद द लैम्प, और मैंने आपको बता दिया कि लेडी विद द लैम्प क्यों कहते हैं, क्योंकि क्रीमिया के युद्ध के दौरान ये रात दिन लगे रहते थे। दिन में तो प्रकाश के दौरान कोई दिक्कत नहीं थी, रात को भी ये जब सैनिकों को देखने जाते तो हाथ में लैंप होता, तो उन्होंने बड़े आदर से इनका नाम लेना शुरू कर दिया लेडी विद द लैम्प, इसलिए इनको कहा जाता है lady with the lamp Florence Nightingale. Question number पाँच पे आते हैं। Harishankar Vasudevan passed away recently was an eminent, ये क्या थे, एक प्रसिद्ध, बहुत ही प्रसिद्ध अपने फील्ड में थे, तो आपने बताना है हिस्टोरियन। हरिशंकर वासुदेवन का कोलकाता में निधन हुआ है कोविड नाइन्टीन के कारण। अभी ये संक्रमित हो गए थे, कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव हुए थे, जिसके कारण हरिशंकर वासुदेवन की डेथ हो गई। भारत ने एक बहुत बड़ा हिस्टोरियन खो दिया। तो हरिशंकर वासुदेवन कोलकाता में रहते थे और he was considered on the foremost names in Russian and Central Asian history. Russian और सेंट्रल एशियन हिस्ट्री में इनका काफ़ी नाम आता था। अब क्वेश्चन आया आपको Indian Council of Historical Research, ये किस मिनिस्ट्री के अंडर वर्क करता है, तो मिनिस्ट्री ऑफ एचआरडी के अंडर वर्क करता है और ये बना हुआ है न्यू दिल्ली के अंदर। तो आपको क्वेश्चन है हरिशंकर वासुदेवन, तो आपने बताना है हिस्टोरियन।
क्वेश्चन नंबर छः पे आते हैं। Which country named a street after Rabindranath Tagore on his one fifty ninth birth anniversary? Rabindranath Tagore की बर्थ एनिवर्सरी सात मई को होती है और उनको आदर देने के लिए, रिस्पेक्ट देने के लिए इजराइल ने एक गली का नाम, गली में जो सड़क है उसका नाम जो है टैगोर स्ट्रीट रख दिया है, ठीक है। तो इसका आंसर आएगा इजराइल। तो ये जो स्ट्रीट है वो बनी हुई है तेल अवीव के अंदर, तेल अवीव जो है वो इजराइल के अंदर है और यहाँ पर रविंद्रनाथ टैगोर जो मार्ग है या जो सड़क है या कह सकते हैं जो गली है उसका नाम रखा गया है टैगोर स्ट्रीट। रविंद्रनाथ टैगोर का जन्म हुआ था सात मई 1861 और डेथ हुई थी स्टूडेंट सेवन अगस्त 1941। अब रविंद्रनाथ टैगोर, मैं बता दूं आपको, एशिया में सबसे पहली बार जो नोबेल अवार्ड मिला था किसी भी स्ट्रीम के अंदर या किसी भी सेक्टर के अंदर, वो मिला था रविंद्रनाथ टैगोर को, और इनको मिला था लिटरेचर का 1913 के अंदर, 1913 में। और इनकी जो बुक थी उनका नाम था गीतांजलि। गीतांजलि स्टूडेंट्स इनके गीतों को कंपाइल करके एक बुक बनाई गई थी गीतांजलि 1910 के अंदर, और उसके कारण इनको ये अवार्ड मिला 1913 में। और ये अवार्ड पाने वाले सिर्फ ये पहले भारतीय ही नहीं थे, एशिया में सबसे पहली बार जो अवार्ड मिला नोबेल अवार्ड, चाहे वो किसी भी फील्ड का हो, वो मिला था रविंद्रनाथ टैगोर को। अब बात करते हैं, ये सिर्फ एक मात्र पोइट है वर्ल्ड के अंदर जिन्होंने दो देशों के राष्ट्रगान लिखे हैं, भारत और बांग्लादेश। भारत का जो राष्ट्रगान है, नेशनल एंथम है, उसका नाम है भारत भाग्य विधाता, और बांग्लादेश है अमार सोनार बांग्ला, ठीक है। तो आपको क्वेश्चन आए कि रविंद्रनाथ टैगोर के नाम पर उनकी one fifty ninth birth anniversary पे एक देश ने अपने शहर तेल अवीव में एक सड़क का नाम रखा है, एक गली का नाम रखा है, तो क्या नाम रखा है? तो आपने बताना है टैगोर स्ट्रीट या रविंद्रनाथ टैगोर स्ट्रीट, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन पे आते हैं। Recently Indian and Chinese troops clash on border near Naku La pass in which state. आपको पता है भारत और चाइना के बीच में इन दोनों में बॉर्डर जैस, जैसे लद्दाख है और सिक्किम है, इनमें काफ़ी जो गर्मा गर्मी है, और ये जो एरिया है ये अ, इंडिया क्लेम करता है अपने अंदर, पाक चाइना क्लेम करता है अपने अंदर। तो ये जो नाकुला पास पर इनकी कंट्रोवर्सी हुई है, ये नाकुला पास है सिक्किम के अंदर। नाकुला, नाथुला और जेलेपला, ये तीनों के तीनों पास पूछे आपको, आपने बताना है सिक्किम। इसके अलावा जो अगर मैं बात करूं लद्दाख, जो यूनियन टेरिटरी जो लद्दाख है, वहाँ पर भी इनका कुछ जो डिस्प्यूट सामने आया है पेंगोंग लेक के ऊपर, क्योंकि पेंगोंग लेक का कुछ हिस्सा जो चाइना में है, कुछ इंडिया के अंदर है, और पेंगोंग लेक का कुछ हिस्सा जो है वो इंडिया इंडिया अपने अंदर बोलता है कि ये हमारा है। तो पेंगोंग लेक जो है ये यूटी लद्दाख के अंदर है और ये वर्ल्ड के सबसे ऊंचाई पर बनी हुई सॉल्ट वाटर लेक है। क्वेश्चन आया आपको कि वर्ल्ड में सबसे ऊंची जो सॉल्ट वाटर लेक कौन सी है? पेंगोंग लेक है। और पेंगोंग जो लेक है ये तरतालीस सौ पचास मीटर हाइट पे है। और क्वेश्चन आया आपको कि इंडिया और चाइना कितनी बॉर्डर शेयर करते हैं, तो तीन हज़ार चार सौ अट्ठासी किलोमीटर जो है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल या कह सकते हैं मैकमोहन जो लाइन है ये इंडिया और चाइना जो है आपस में शेयर करते हैं। तो आपको क्वेश्चन है कि जो नाकुला पास पर इनका कंट्रोवर्सी हुआ किस स्टेट में, आपने बताना है सिक्किम, और पेंगोंग लेक पूछे ना आपने बताना है लद्दाख के अंदर। और ये सबसे ऊंचाई पर बनी हुई साल्ट वाटर लेक है और इसकी हाइट पूछे 4350 मीटर है। क्वेश्चन नंबर 8 पे आते हैं, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Tribal cooperative marketing development federation of India, इन्होंने साइन किया है M O U memorandum of understanding for promoting the tribal enterprises, यानी जो ट्राइबल एंटरप्राइजेस है या ट्राइबल जो लोग हैं जैसे ही वो जो, जो भी उत्पाद बनाते हैं इंडस्ट्री के लिए उनको प्रमोट करने के लिए इन्होंने साइन किया है आर्ट ऑफ लिविंग के साथ, ठीक है। अगर क्वेश्चन आए आर्ट ऑफ लिविंग तो आपने बताना है श्री श्री रविशंकर प्रसाद जी, श्री श्री सॉरी रविशंकर प्रसाद नहीं है, ये आध्यात्मिक गुरु है श्री श्री रविशंकर, इनके द्वारा इसको एस्टैब्लिश किया गया 1981 में, नाम है आर्ट ऑफ लिविंग और इसका हेडक्वार्टर है बेंगलुरु कर्नाटका के अंदर। और इन्होंने टाई अप किया है T R I F E D के साथ ताकि जो ट्राइबल लोग जो भी उत्पाद बनाते हैं उनको प्रमोट किया जा सके। मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स तो आपने बताना है अर्जुन मुंडा है, और minister of state of tribal affairs Renuka Singh Saruta. Question आया आपको रेणुका सिंह सरुता, आपने बताना है minister of state of tribal affairs. अब क्वेश्चन और आ सकता है कि भारत सरकार ने हाल ही में सेंट्रल ट्राइबल यूनिवर्सिटी सेटअप करी है, कहाँ पे करी है? रैली विलेज, और ये कहाँ पे है? विजयनगरम में, विजयनगरम आंध्र प्रदेश में। क्वेश्चन आए सेंट्रल ट्राइबल यूनिवर्सिटी तो आपने बताना है रैली विलेज ऑफ विजयनगरम, और विजयनगरम आपने बताना है आंध्र प्रदेश। और इंडिया की पहली जो ट्राइबल यूनिवर्सिटी थी उसका नाम था इंदिरा गांधी ट्राइबल यूनिवर्सिटी, और ये अमरकंटक में बनी हुई है, और अमरकंटक जो है मध्य प्रदेश में है। क्वेश्चन आए इंडिया की पहली जो यूनिवर्सिटी फॉर ट्राइबल पीपल तो आपने बताना है इंदिरा गांधी ट्राइबल यूनिवर्सिटी, और ये अमरकंटक मध्य प्रदेश में है। क्वेश्चन नंबर 9 पे आते हैं, which Indian journalist name for Deutsche Welle freedom of speech award 2020 for reporting on COVID nineteen pandemic. Freedom of speech award जो है काफ़ी पत्रकारों को चुना गया है क्योंकि कोविड नाइन्टीन के चलते इन्होंने जो सच्चाई दिखाने का प्रयास किया है, और ये अवार्ड जो एक इंडियन को भी मिला है, नाम है सिद्धार्थ वरदराजन। क्वेश्चन आया आपको कि फ्रीडम ऑफ स्पीच अवार्ड 2020 किसको दिया गया है? सिद्धार्थ वरदराजन को दिया गया है। और सिद्धार्थ वरदराजन जो है ये फाउंडर है वायर, जो कि एक इंडियन न्यूज़ और ओपिनियन वेबसाइट है, और इसको फाउंड किया गया था 2015 में तीन लोगों के द्वारा, जिनका नाम है सिद्धार्थ वरदराजन, सिद्धार्थ भाटिया और एम के वेनु, इनके द्वारा इस द वायर जो है वेबसाइट को लॉन्च किया गया 2015 के अंदर। और फाउंडेशन फॉर इंडिपेंडेंट जर्नलिज्म एक एनजीओ है, ये इसके अंडर काम करता है। चलिए, तो इसका जो आंसर आएगा सिद्धार्थ वरदराजन, जिनको फ्रीडम ऑफ स्पीच अवार्ड मिला है 2020 के लिए। और प्रेस फ्रीडम डे जो मनाया गया 3 मई को मनाया गया। क्वेश्चन नंबर 10 पे आते हैं, विच ऑर्गेनाइजेशन डेवलप ध्रुव, ठीक है ना, D H U V S, sorry D R U V S, Dhruv जो लॉन्च किया है और इसका फुल फॉर्म है डिफेंस रिसर्च अल्ट्रावायलेट सैनिटाइजर, ठीक है ना। ये डिफेंस रिसर्च अल्ट्रावायलेट सैनिटाइजर है और इस सैनिटाइज करेगा इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स को, पेपर्स को और करेंसी नोट्स को, और ये करेगा अल्ट्रावायलेट रेज से। और इसको डेवलप किया है डीआरडीओ ने, डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन ने, और नाम इसका ध्रुव्स यानी डिफेंस रिसर्च अल्ट्रावायलेट सैनिटाइजर। और करेगा किसको? इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स या पेपर्स और करेंसी नोट्स को करेगा। और करेगा किससे? अल्ट्रावायलेट लेजर से। इसको बनाया किसने है? डीआरडीओ की एक लैब है, नाम है रिसर्च सेंटर इमारत लैब, और ये हैदराबाद में है। और डीआरडीओ की स्थापना हुई थी 1958 को और इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली के अंदर। और इसके लिए जो मिनिस्ट्री रिस्पॉन्सिबल होती है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस, और इसके चेयरमैन का नाम है जी सतीश रेड्डी, ठीक है ना। क्वेश्चन है डीआरडीओ के चेयरमैन आपने बताना है जी सतीश रेड्डी। क्वेश्चन नंबर 11 पे आते हैं, which country ship Konark was hit by a missile during naval exercise recently. देखिए ईरान में अभी एक नवल एक्सरसाइज चल रही थी और उसमें दो पोर्ट्स ने, दो शिप ने भाग लिया, कोनार्क और जामरान। और जामरान ने अपनी ही शिप को बाई मिस्टेकली एक्सीडेंटली जो मिसाइल चल गई, जिसके कारण जो कोनार्क जो शिप थी हिट हो गई, जिसके कारण काफ़ी जो है उसमें जो सैनिक मारे गए। क्वेश्चन आया आपको कि शिप कोनार्क जो हिट की गई किस देश के अंदर, तो आपने बताना है ईरान। और ये एक्सीडेंट पहली बार नहीं हुआ, इससे पहले भी ईरान में एक जो अगर बात करें एक हवाई जहाज़ को मिसाइल से हिट किया गया था और उसमें जो ये था उसमें भी काफ़ी जो सैनिक, काफ़ी सैनिक नहीं, जो सिविलियन लोग थे वो मारे गए थे। तो this accident happened in Gulf of Oman near port of Jask, ये जैस्क पोर्ट के नज़दीक हुई हुआ है। और इस शिप का नाम था कोनार्क और जामरान। ईरान की कैपिटल पूछे तेहरान बताना है, करेंसी रियाल, लेकिन अभी नई करेंसी लॉन्च की गई, नाम है तोमान। क्वेश्चन आया आपको तोमान कहाँ की करेंसी लॉन्च की गई है? ईरान। एक क्वेश्चन और आ सकता है, जैसे जो सुलेमानी की डेथ हुई उसके बाद में नए कमांडर बने हैं जनरल इस्माइल कानी। इस्माइल कानी ईरान कुर्द्स जो फोर्स है उस यूनिट के हेड बने हैं इस्माइल कानी। ईरान के प्रेसिडेंट है हसन रोहानी। क्वेश्चन आया आपको ईरान के प्रेसिडेंट का नाम आपने बताना है हसन रोहानी। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ बच्चों, कयाक्टियो पैगोडा, ये कयाक्टियो जो कयाक्टियो पैगोडा है इसको गोल्डन पैगोडा भी कहा जाता है। उसके अलावा मैं बात करूं शेडागोन पैगोडा, महामुनि बुद्ध टेम्पल, ये सारे के सारे म्यांमार में है। और म्यांमार को पुराने समय में बर्मा कहा जाता था, लेकिन आज इसका नाम है म्यांमार। और क्वेश्चन आया आपको कि किस देश को कंट्री ऑफ गोल्डन पेगोडा कहा जाता है, तो म्यांमार को कहा जाता है। अब आपने क्वेश्चन बताना है कि किस मंदिर को भारत में गोल्ड ब्लैक पेगोडा कहा जाता है, ब्लैक पेगोडा किसको कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए, Kaveri wildlife sanctuary where Indian grey wolf spotted situated in which Indian state. कहते हैं कावेरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे है, जहाँ पर इंडियन ग्रे वुल्फ को स्पॉट किया गया है, और आपने बताना है Karnataka. Kaveri wild life sanctuary जो है ये कर्नाटका में है, कर्नाटका की कैपिटल बेंगलुरु है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पे आइए, फोर्टीन पे आइए। सेवनटीन सेशन ऑफ देखो अपना देश webinar title exploring river Nila. तो ये रिवर नीला कहाँ पे है, तो आपने स्टूडेंट्स बताना है केरला के अंदर। और केरला में इस रिवर नीला को भारताफुजा भी कहा जाता है और पेरियार के बाद केरला की सबसे बड़ी रिवर है, ठीक है ना। अगर पेरियार रिवर की बात करें तो केरला में है, और पेरियार के बाद केरला की सबसे बड़ी रिवर है, नाम है भारताफुजा या इसको नीला रिवर कहा जाता है। और जो ये वेबिनार लॉन्च किया गया इसका टाइटल एक्सप्लोरिंग रिवर नीला काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। तो रिवर नीला आपने बताना है केरला के अंदर है और ये केरला में पेरियार के बाद सबसे बड़ी रिवर है। और प्रहलाद सिंह पटेल इंडिया के टूरिज्म एंड कल्चर मिनिस्टर है। क्वेश्चन आया आपको इंडिया के culture and tourism minister Prahlad Singh Patel. Question number fifteen पे आइए students, National Institute of Virology develop India's first antibody testing kit ELISA, where is N I V. देखो इंडिया की पहली एंटीबॉडी टेस्टिंग किट कोविड नाइन्टीन के लिए लॉन्च की गई है, नाम है एलिसा। और एन आई वी यानी नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी का हेडक्वार्टर कहाँ पे कहाँ पे बना हुआ है, आपने बताना है पुणे महाराष्ट्र। और इन्होंने जो इंडिया की पहली एंटीबॉडी टेस्टिंग किट लॉन्च की गई है, नाम है ELISA. Question number sixteen, India's first F I R Aapke Dwar Yojana launch by which Indian state. F I R Aapke Dwar, ठीक है ना, ये भोपाल में लॉन्च की गई है और भोपाल मध्य प्रदेश में है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखिए, डायरेक्ट क्वेश्चन ही है, ऑप्शन नहीं है इसमें। इंदु सरकार चतुर्वेदी को नया सेक्रेटरी बनाया गया ministry of new and renewable energy. Question आया आपको कि मिनिस्ट्री ऑफ जो न्यू एंड रिन्यूएबल एनर्जी है इसके नए सेक्रेटरी कौन बने हैं, तो आपने बताना है इंदु शेखर चतुर्वेदी। और minister of state for new and renewable energy है, नाम है राजकुमार सिंह।
अब आप सभी स्टूडेंट्स के लिए कुछ क्वेश्चंस। ए आई आई बी ने कितना जो लोन है भारत के लिए सैंक्शन किया कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए? दिया मिर्जा का टर्म एक्सटेंड किया गुडविल एम्बेसडर किस ऑर्गेनाइजेशन की? क्वेश्चन नंबर तीन पे आइए, door to door mid day meal ration बांटने वाला भारत का पहला स्टेट। क्वेश्चन नंबर चार देखिए, मिनी मुंबई किस भारतीय शहर को कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर पाँच, विच इंडियन स्टेट या UT has highest unemployment rate और कितने परसेंट है वो भी आपने मेंशन करना है। Question number seven, international energy agency का हेडक्वार्टर कहाँ पे है और इंडिया में एनर्जी की डिमांड कितने परसेंट कम हो गई इसके अकॉर्डिंग ये भी आपने बताना है। नेत्रावली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे है, किस इंडियन स्टेट में है, वहाँ के सीएम और गवर्नर का नाम आप मेंशन कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन पे आइए, लिपुलेख पास कहाँ पे, किस भारतीय स्टेट में है और जो सड़क बनाई गई है कैलाश मानसरोवर के लिए उस सड़क की लंबाई कितनी है और उसको किस ऑर्गेनाइजेशन ने बनाया है। Gulf of Mannar marine national park कहाँ पे है, किस स्टेट में है। Question number eleven, when celebrate world thalassemia day, thalassemia day कब मनाया गया और इस दिन और एक डे और मनाया जाता है, कौन सा मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर बारह पे आइए, who is union minister of AYUSH, India के आयुष मिनिस्टर का क्या नाम है। Question number thirteen, which state ban eleven brands of pan masala, pan masala के ग्यारह ब्रांड्स को बैन कर दिया है कि किस स्टेट के अंदर, और name the CM of Jharkhand, Jharkhand के सीएम का क्या नाम है। तो उम्मीद है स्टूडेंट्स जितने भी क्वेश्चंस करवाए गए हैं आप बढ़िया से कर पाओगे। इन क्वेश्चंस को आप अच्छे से करो, एग्जाम में आपके बहुत काम आएंगे। और इस क्वेश्चंस के साथ जो एक्स्ट्रा जो नॉलेज होती है, डिटेल्स होती है, उनको आप अच्छे से देखिएगा। धन्यवाद।